relationship between reliability and validity reliability और validity के दर्म्यान क्या relationship है सबसे बहुत reliability किसे कहते हैं कि अगर एक बच्चे का किसी भी जगा test ले लिया जये किसी भी condition में ले लिया जये तो उसका जो result है बार-बार same ही होता है जबके validity का ये मतलब है कि एक टेस्ट को जिस चीज़ को मयर करने के लिए बनाया गया है कि क्या टेस्ट वाकि उस चीज़ को ही मयर कर रहा है जैसे कि IQ टेस्ट है IQ टेस्ट जा है intelligence को मयर करता कि क्या वाकि उस टेस्ट के अंदर इस किसम के सवालात मजूद हैं जो कि बच्चे की intelligence को चेक कर सकें दूसरे reliability और validity को इस तरह से भी समझा जा सकता है जैसे कि एक बच्चा है उसने अपना goal बनाया है कि उसने 100 में से 90 marks लेने है लेकि जब वो test देता है कभी उसके 80 marks आगे हैं कभी उसके 77 आगे हैं इसके लावा कभी उसके 76 आगे हैं और कभी उसके 75 marks आगे हैं तो देखा जाए 75, 76, 77 और 80 ये चारो values जो हैं एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब करीब हैं तो इसका मतलब है कि ये values reliable हैं यानि कि 75, 76, 77 और 80 इनके दरम्यान इतना ज़्यादा फरक नहीं है तो 75 और 90 के दरम्यान काफी ज़्यादा डिफरेंस है 76 और 90 के दरम्यान काफी डिफरेंस है 77 और 90 के दरम्यान कितना ज़्यादा डिफरेंस है 80 और 90 के दरम्यान कितना ज़्यादा डिफरेंस है तो जो reliability होती है ये बार बार एक जैसे result ही produce करती है यहां पर जो given values होती है यह एक दूसरे के बहुत ज्यादा करीब होती है लेकिन validity के अंदर क्या होता है कि उस जो given value को जो के एक main value है इसका हम लोग comparison करते हैं बाकी given value के साथ जैसे 75 को हम लोग 90 के देखेंगे तो 75 जावर 90 के पास नहीं है यानि कि इसके दर्माइन काफी ज़दा difference है इन दोना के दर्माइन 76 का भी इसी तरह 77 और 80 का भी अब ये एक circle है इस circle के अंदर देखा जाए तो दर्माइन में जो circle है वो यहां पर show कर रहा है validity को दर्माइन वाला circle किस चीज़ को show कर रहा है validity को और बाकी जितने भी blue circle है ये सारे के सारे reliability को show करें अब देखा जाए यहां पर blue circle सारे के सारे एक दूसरे के करीब है एक दूसरे के करीब है यानि के जैसे के 80 था 77 था 76 और 75 जो के एक दूसरे के करीब थे ये doors भी उन numbers की तरह एक दूसरे के करीब है इसका मतलब है कि यहां पर जो reliability है वो क्या है हाई है दूसरा यह कि यह जितने भी blue doors है यह सारे के सारे जो red doors है उसके करीब है इसका मतलब है कि इसकी जो validity है वो हाई है यानि कि बचे के जो marks थे वो 90 थे 90 उसका goal था लेकिन अगर उसके 89 आगे इसके लावा उसके marks जो है 88 आगे है या फिर 87 आगे है तो 87 जो है यह भी 90 के करीब है 88 भी 90 के करीब है और 89 भी 90 के करीब है यानि कि जिस चीज़ की validity ज्यादा है यहां पर उसकी reliability भी यहां पर हाई हो गई है इसके बाए यहां पर figure number 2 है figure number 2 के अंदर देखा जाए तो दरम्यान में जो red dot है यह है validity और बाकि जो blue dots है यह सारे के सारे reliability है यहां पर blue doors को देखे जाए तो सारे के सारे एक दूसरे के करीब है इसका मतलब है कि जो reliability है यहां पर वो high है लेकिन यह सारे जो blue doors है उनका red doors है जो के दरमयान में इसके दरमयान जो difference है वो ज्यादा है इसका मतलब है कि validity low है क्योंकि अगर यह Blue Doors इस Red Doors के पास होते हैं तो इसका मतलब था है कि Validity High थी इसके बाद है यहां पर Picture No.3 Picture No.3 के अदर अगर देखा जाए तो यहां पर जितने भी Blue Doors हैं उन सब के दिर्मेंड डिफरेंस है यानि कि यह एक दूसरे के पास पास नहीं है एक दूसरे से दूर है तो Blue Doors के इसको शोग करते हैं Reliability को तो जब Blue Doors एक दूसरे के पास नहीं है इसका मतलब है कि जो Reliability है वो Low है दूसी तरफ यहां पर देखा जाए तो तीन जो Blue Doors है यह Validity कौन से यहां पर Center वाली तो Blue Doors जो हैं Center वाले के साथ है Center वाले Red Doors के पास-पास है इसका मतलब है कि जो इसकी V 기 staff है वो हाई है जो कि यह वाला Blue Doors के साथ है यह वाला भी और यह वाला भी तो है है इसके पास यहां पर जो प्क्चर नंबर 4 है यह प्क्चर नंबर 4 यहां पर देखते हैं कि जितने भी Blue Doors है उनका आपस में जो distance है वो काफी ज्यादा एक दूसरे के पास नहीं है तो blue doors को इसको show करते हैं reliability को ये doors एक दूसरे के क्रीब क्रीब नहीं है बलकि एक दूसरे से दूर है इसका मतलब है यहां पर जो reliability है वो low है फिर इसके लवा अगर देखा जाए यहां पर जितने भी जो blue doors है उनका जो फासला है जो तरमयान वाला red doors है जो के validity को show कर रहा है तो सबी जो blue doors है उनका जो distance है इसका भी ज्यादा है इस वाले का भी, इस वाले का भी. यनि कि काफी जहाए जो blueいき डोर्स है, उनका तरमान वाले redいき डोर्से जो फासला है, वो ज्यादा है. तो जब फासला इसका ज्यादा है, तो इसका मतलब है कि इसकी जो validity है, वो low है. Reliability और validity का जो relationship है, ये एक दूसरे के बहुत ज्यादा करीब है सबसे पहले किसी भी चीज़ کا किसी भी टेस्ट का reliable होना ज़ूरी है कि अगर टेस्ट reliable होगा तो फिर ही वो valid हो सकता है कोई भी टेस्ट reliability के बगैर valid नहीं हो सकता इसका मतलब यह नहीं कि कि जिस टेस्ट की reliability low है उसकी validity high आ जाए ये भी हो सकता है कि टेस्ट की अगर reliability काम है यानकी reliability low है तो validity भी इसकी low हो जाए पेपर के अंदर हम लोग ये circle वाड़ी जो डायग्रामस है उसको बना कर अपने concept को अच्छी तरीके से लेबोरेट कर सकते हैं